दो साल की हुई टीवी के राम सीता की छोटी बेटी बर्दे के दिन गुर्मी दिवीना ने होस्ट की ग्रैंड पार्टी मीडिया के साथ केक काट कर मनाया दिवीशा के जनम दिन का जशन तो बिग बर्दे बाश होस्ट कर किया है सेलिबरेशन जिहां टीवी के पावर कपल गुर्मी चौधरी और देविना बनर जी की छोटी बेटी दिवीशा पूरे दो साल की होने वाली है और अब जब इस खुबसूरत जोड़ी की प्यारी सी बेटी अल्मोस दो साल की हो ही गई है तो इस कपल ने बड़े ही शानदार अंदाज में इस मौके का जशन भी मनाया है यह तो 11 नमबर के दिन दिवीशा का दूसरा जनम दिन है लेकिन गुर्मी देमीना ने इसका जशन चार दिन पहले ही मनाना शुरू कर दिया है और बीती शाम 8 नमबर को कपल ने एक बड़ा शानदार जशन भी रखा इस मौके पर कपल ने खास इंतिजाम भी किये थे जिसकी जलक E24 ने भी अपने कैमरे में कैद की थी तो चलिए बिना देर किये दिखाते हैं आपको दिवीशा के प्री बर्दे बैश की कुछ खास हाइलाइट्स और शुरुआत करते हैं बर्दे गर्द यानि की गुर्मी देवीशा की लिटल प्रिंसस दिवीशा चौधरी से प्रिंसस लुक में दिवीशा अपने बर्दे बैश में पहुंची थी क्यूट हेर क्लिप्स और सैंजल्स के साथ दिवीशा का लुक देखते ही बन रहा था तो दिवीशा की ममा देवीशा भी बेटी के जनम दिन पर सेम लुक में ही पहुंची स्काइ बलू कलर की प्रिंसस शॉर्ट स्टाल ड्रेस में देवीशा बेहत प्यारी दिख रही थी तो बोधे गल की हैंसम डेटी गुर्मी इतिस मौके पर ब्लाक सूट बूट में नज़र आए दिवीशा के बोधे पर गुर्मी इत देवीशा की बड़ी बेटी लियाना केक खाने में मश्गूल दिखाई दी मैं दिवीशा के बोधे की थिम प्रिंसस एलसा पर रखी गई थी तो भले ही दिवीशा भी दो साल की ना हुई हो लेकिन पेपराजी के कैमरे के लिए उन्हें पोस करना खुब अच्छे से आता है ममा के कहने पर दिवीशा को यहाँ पोस देते हुए देखा जा सकता है गुर्मी देवीशा ने अपनी लाडली के लिए बोधे केक भी सेम थीम पर ही तयार करवाया था जिसे दिवीशा ने अपने पेरंस की मदद के साथ कट किया तो केक काटने के बाद दिवीशा पेपराजी को केक खिलाती हुई भी नज़र आई इस दोरान कैमरे में उनके क्यूट तस्वीरे भी कैद हो गई पेपराजी ने भी उन्हें जनम दिन की बधाईया दी दिवीशा के जनम दिन के इस पार्ची में टीवी अक्ट्रूस माहे विज भी पहुँची थी पाटी के अंदर से माही ने बर्दे गर्ल की ममा देबीना के साथ सेलफी को भी पोस्ट किया है इसके अलावा और भी कई तस्वीरे और वीडियो दिवीशा के बर्दे बैस से सामने आई है आपको बता दें कि गुर्मीत और देबीना ने साल 2011 में शादी की थी मैं 3 अप्रेल 2022 को देबीना और गुर्मीत के होम स्वीट होम में बेबी गर्ल की किलकारिया गुंजी थी जिनका नाम उन्होंने लियाना रखा था लियाना के आने से ये जोडी पहली बार पेरेंट्स बनी थी वो भी शादी के पूरे 10 साल बाद तो लियाना के कदम इस जोडी के घर में इतने शुप थे कि उनके आते हीदे बीना अगले 7 महीनों बाद एक बार फिर से IVF के जरिये मा बनी और बेटी दिवीशा को उन्होंने जन दिया दिवीशा की डिलिवरे प्रिमिच्योर होई थी फिलहाल ये जोड़ी अपनी दोनों बेटीयों संग खुब खुशाल वक्त बिता रही है प्योर रिपोर्ट E24